आप सभी का आज किस कक्षा में स्वागत है आज जो हमारा टॉपिक है वो सीखना और अर्जन है क्या होता है सीखना क्या होता है अर्जन समझेंगे सबसे पहला आप इस इमेज पर ध्यान दीजेगा ये एक स्टूडंट है और ये एक बच्चा है अब दोनों के इमेज के थूँ ही हम समझेंगे कि सीखना और अर्जन क्या होता है अगर कोई इनसान या कोई बालक या कोई भी व्यक्ति बहुत ही ध्यान पूर्वाक व्यवस्ते ढंग से नियम को पालन करते हुए किसी ज्यान को अर्जित करता है किसी ज्यान को जानता है तो उसे हम सीखना कहते हैं, लेकिन जब कोई व्यक्ति बहुत ही निचुरल वे पे बीना किसी नियम को follow किये हादा और कह सकते है बीना व्यवस्त्री ढंग से बैठे, बहुत ही निचुरल वे पे चीजों को सीख रहा है या समझ रहा है, तो अगर कोई वेक्ती चीजों को सीख रहा है और सीख रहा है कैसे बहुत ही ध्यान को होगा एक एक एकजामपल लेंगे जब आप क्या करते हैं घर में जो भाँजा बोलते हैं जब आप खाना खाते हैं फिर आपने daily life में implement करते हैं उसे उतारते हैं और आपका जो सीखना होता है, जैसे स्कूल की बच्ची का मैंने इमेज दिखाया, कि वो क्या कर, स्कूल में जाती है, वो अनुशाशन को सीखती है, वो जो पढ़ाई करती है, उस चीज को सीखती है, और लाइक में बहुत सारी चीजों को सीखती है, जैसे अगर आपने बच जाते अभी हमें समझना है और पीछे यह आपका सीट है बैठने का तो अगर आप बच्पन में साइकल चलाना सीखे हो ऐसा तो नहीं कि आप आप आटोमेटिक कोई काम कर रहे हो याद रखीएगा आप लाइफ में जो भी चीजे कर रहे हो सीखना और अरजन की बिना संभाव नहीं है अगर आप साइकल चला रहे हो तो आपको प्रॉपर उसके लिए सीखाया गया था कि आप बैलन्स बना कर चलाएं साथ ही पैडल मारे और हैंडल का ध्यान रखें तब जाके आप साइकल सीख पाए फिर आप बाइक चलाना सीखें जो गल्स होती है वो भी सेम उनके साथ ही होता है तो लाइफ में जो भी चीजे होती है उसमें अरजन और आपका सीखना सामिल होता है साथ ही अगर आपको इंगलिश नहीं आ रहा है लेकिन आप क्या करते हैं आपका जो ग्रामर रूल होता है आप उसे सीखते हैं साथ ही टीचर जो आपको आदेश देता है आप follow करते हैं, आप homework करते हैं, तो ये सब क्या सीखने की प्रक्रिया में सामिल है। लेकिन जब आप कोई काम मनमोजी तरीके से कर रहे हैं, उसे कहते हैं अर्चर। बस दोनों में यहीं अंतर है, और इसी चीज को हमें समझना है, चुकि यहां से सवाल आपके बनते हैं। तो ये हमारे life के लिए बहुत ज़्यादा important है, साथ ही आपके exam point of view से तो important है ही। कुछ points पर ध्यान देंगे, जीवन में हम जो कारे भी कर रहे हैं, याद रखिएगा जीवन में हम जो कारे bी कर रहे हैं, जिस भी छेत्र में विकास कर रहे हैं, वो सभी हमारे सीखने और अर्जन के माध्यम से ही हो रहा है। अगर कोई इंजीनियर, इंजीनिंग कर रहे है, तो ऐसा तो नहीं कि आटोमेटिक कर रहे है, उसने उस विधी को सीखा होगा, अगर कोई मजदूर, मजदूर जो काम करते हैं, अगर वो घर बना लेता है, मिस्त्री लोग जो घर बनाते हैं, तो ऐसा तो नहीं कि बिना सीखे और अरजन के हर चीज अधूर है इविन आप जो नोर्स लिख रहे हैं आपने लिखना भी बच्पन में सीखा है अच्छर बनाना आपने सीखा आप जो पढ़ रहे हैं उसकी भी तैयारी आपने बच्पन में की रही है तो यह सारी चीजी क्या आपके सीखने और अरजन पर न बड़े ही सरल ढंग से आपर परिभासा दिया हुआ है कि सीखना अर्थात ऐसी प्रक्रिया जिसमें हम बड़े ही ध्यान पूर्वग व्यवस्टेट ढंग से किसी नए ग्यान को क्या करते हैं प्राप्त करते हैं जबकि दोनों में अंतर है जबकि अर्जन में हम अपने आसपास की चीजों से प्राक्तिक चीज के बारे में जान पाते हैं बड़े ही natural way पे जब आपको कोई सिखाता नहीं है समझाता नहीं बस आप आसपास जैसे आपके जो संसकार होते हैं आपकी जो भासा होती है आप बै वस्थित नहीं होते हैं, ना ही किसी नियम का पालन करते हैं, बस सीख जाते हैं, समझ जाते हैं, चलिए, आज जो हमारा टॉपिक है, चुकि हम अरजन और सीखना दोनों समझेंगे, सीखना जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम लर्निंग कहते हैं, हम हमेशा, जब तक हम मरते नही हैं और उस अनुभाव की अधार पर फिर हम और च्यादा चीजों को सीखते हैं तो आज जो टौपिक है वो लर्निंग कि हमारे दो टौपिक है लर्निंग और अर्जन जिसे हम अकोजिशन कहते हैं लर्निंग एंड एकोजी साइं इंग्लिस पेडागोजी में भी ये टॉपिक आप देखेंगे हिंदी में भी आप भासा अर्जन और भासा अधिगम को देखेंगे लेकिन चाइल्ड साइकोलोजी में यह हम कह सकते हैं CDP में आप आप सीखना और अर्जन को समझेंगे कि लाइफ में इसका क्या सीखना एक अजीवन सतत प्रक्रिया है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि जब तक आपका जीवन चल रहा है जब तक आप सांस ले रहे हो तब से लेकर तब तक आप जीवन में सीखते ही रहते हो जब बच्चा क्या होता है माता के गर्व में होता है यह माता का गर्व आपका सीखना है और साथ ही ये क्या करती है जब तक आप मृत्यों को प्राप्त निकल लोगे तब तक आप सीखते ही रहोगे क्योंकि विकास सभी संभव है जब आपका सीखना संभव है सीखना और विकास बहुत जादा अपने आप में महत्पूर्ण है और ये दूसरे पर निर्भर करते हैं विद्यालय हमारे सीखने की दूसरी पार्ट साला होती है यहां पर बात हो रही है तो पहली पार्ट साला क्या होती है तो याद रखिएगा पहली जो पार्ट साला होती है वो परिवार होती है जैसे ही हम जन्म लेते हैं तो हम अपने परिवार से ही सीखने की प्रक्रिया को आरंध करते हैं, फिर हम धीरे धीरे जब बड़े होते जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, विद्यालय में प्रवेस करते हैं, और विद्यालय का जो वातावरण होता है, वो भी हमें सीखने की नई दिसा की ओर ले जाता है, त तो पहली पार्ट साला याद रखिएगा सवाल बनता है कि किसी भी बालक, बालक में बालक बाली का दोनों सामिल होते हैं, इस चीज को ध्यान रखना है क्योंकि एक्जाम में सवाल बनते हैं परिवार के बार बालक अपने जीवन के पहलों को विद्याला के माध्यम से सीखता है मतलग पहला पार्ट साला क्या हो गया हमारा परिवार हो गया यह एक ऐसी संस्था है जहां बच्चों के विकास का स्वरूप बढ़ जाता है उसका विस्तार होने लगता है यह एक ऐसी पार्ट साला है ऐसी संस्था है जहां पर बच्चों के विकास का स्वरूप क्या होता है बढ़ जाता है उसका विकास होने लगता है मतलब ऐसा नहीं ह बच्चा यहीं पर आकर सीखता है, बच्चा ऑल्रेडी जैसे ही घर में वो जन्म लेता है, सबसे पहले जब वो जन्म लेता है, तो आप देखिएगा छोटा बच्चा घूम घूम कर चीजों को देखता है, वो कभी-कभी अपना फेस मूवमेंट करता है, वो जब आप जीन बच्पन में साइकल चलाना सीखा, लेकिन जब आप थोड़े और बड़े हुए, तो साइकल सीखने के माध्यम से यह आपने स्कूटी चलाना और बाइक चलाना सीखा, फिर आप जब स्कूटी बाइक चलाते हो, तो फिर आप कार चलाना सीखते हो, फिर ट्रॉक, फिर दुबारा सीखने की प्रक्रिया को जन्म देती है इस बात को आपको ध्यान रखना है तो क्या आमने देखा कि सीखने की प्रक्रिया ही दुबारा सीखने की प्रक्रिया को जन्म देती है ये सीखने की सबसे बड़ी विशेस्ता है विद्यालय आकर विद्यालय आकर बालक समाज से वास्तविक रूप से जुड़ते हैं क्योंकि उनका पहला समाज होता है वो क्या है परिवार होता है लेकिन जब वो विद्यालय आते हैं तो वो अंजान लोगों से भी जुड़ते हैं उनकी भाशा उनका रहन सहन उनकी जो वेजभूसा होती है खान पान होती है उसस वेक्तियों से मिलते हैं मित्रता करते हैं वह बात अलग है कि जब हम छोटे होते हैं तो हमारे मित्रता को ज्यादा importance नहीं मिलता है बच्चे हैं बच्चे कहते हैं लेकिन वास्तों में वहीं से जो हमारा समाजिक विकास होता है वो प्रारम हो जाता है विद्यालाय चरबालक समाज से वास्थविक रूप से जुढते चलर जाते हैं कभी कभी मितरता के माध्यम से तो कभी वहां के वातावरण के माध्यम से लियर हुआ ये क्या है आपका स्कूल है इस image से आप अच्छे से समझ सकते हैं सबसे जो जीवन की सबसे जो अच्छी अवस्था होती है वो बाल्य अवस्था होती है जब कोई बच्चा विद्यालाय में प्रवेश करता है अगला पॉइंट है बालक अपने आसपास के वातावरण से भी चीजों को सीखता है अपने आसपास वो जिन क्रियाओं को होता देखता है उसी को अधार मान कर वो अपने विकास को नहीं दिसा देने लगता है इसका अर्थ क्या है जैसे माल लीजे हमने आसपास देखा कि यह हमें सबसुनक की कि पेड़ बहुत ज्यादा काट रहा है ऊपना घर बना रहा है तो हम क्या सोचते हैं उल्टा सोचते हैं कि अच्छा ये जो इतना सा जमीन है जहां पस बहुत साथे पौधे लगे हुए हैं उसको हटा कर मैं अपना घर बनाऊंगा या अपना दूसरा काम करूँगा तो सीखना यसा नहीं कि सिर्फ पॉजिटिव वे पे होता है सीखना निगे परिवार किसी भी बालक की प्रथम पाट साला होती है वह परिवार से चीजों को सीखता भी है और उन सभी चीजों को ग्रहन भी करता है जैसे ये छोटे-छोटे बच्चे हैं आप देख रहे हैं दो छोटे-छोटे बच्चे हैं तो ये क्या है आपके दादा-दादी, मम् तो ये जो बड़े बुजूर्ग लूंग है ये जैसा काम करेंगे, बच्चे वैसा ही उस ज्ञान को अरजित करेंगे, ग्रहन करेंगे, और जब वो क्या करेंगे, नेचुरल वेपे, बच्चे हमेशा घर पे अरजित करते हैं, याद रखिएगा, अरजन की जो प्रक्रिया ह होती है, वो जब बच्चा बड़ा हो जाता है, तो वो विद्याले से प्रारम होती है, इसका मतलब यह नहीं कि सीखना कभी संभाव ही नहीं होता, सीखने का जो प्रकार है न वो एक प्रकार अरजन ही है, अरजन भी सीखना है और सीखना तो सीखना है कि, बस फर्क यह है कि कोई बच्च व्यवस्ति धंग से दिमाग को केंदित करके किसी ग्यान को अरजित करता है तो वो सीखना कहलाता है लेकिन कोई बच्च जब वो मनमोजी तरीके से बीना व्यवस्ति धंग से कोई ग्यान को अरजित करता है तो उसे हम क्या कहते हैं अरजन कहते हैं अरजन भी सी interaction interact होना जैसे जब teacher और student आपस में इंडरेक्ट होते हैं तभी क्या पता चलता है कि हां कि वो भी society बनाते हैं आपस में जुड़ते हैं और वैसे अंतक्रिय की जो प्रक्रिया होती हम अपने वातावरन से करते हैं हम अपने वातावरन से जुड़ते हैं पेड़ पौधे से जुड़ते हैं तो इस अभी क्या आपकी अंतक्रिया की प्रक्रिया है चलिए और कुछ पॉइंट से बालक जैसे जैसे बढ़ता जाता है ध्यान दीजेगा बहुत ज़्यादा important है बालक जैसे जैसे बढ़ता जाता है उसके विकास का इस्तर भी बढ़ता जाता है अब वह दुनिया को पूरी तरह समझने लगता है यहाँ पास जैसे कोई बच्चा क्या है बहुत ज़्यादा बड़ा होगे जैसे आप लोग जिस एज में हो अब वो क्या कर रहा है अब समाझ के साथ-साथ वो पूरी दुनिया से अब जोडने लग गया है क्योंकि अब वो इतना ज़्यादा सीख चुका है और अपना इतन लेने की नई दिशा के साथ-साथ नया विस्तार भी मिलता है इसका मतलब क्या है इसमें आपने देखा कि एक बच्चा परिवार से लेकर यहां तक कितना ज़्यादा चीजों को सीख रहा है मतलब सीखने की जो प्रक्रिया है वो कंटीनियू चलते रहती है सतत चलने वाली प्रक्रिया होती है अगला पॉइंट है बालक जिस समाज में रहता है वहां सबसे प्रमुख रश्मों में विवा एक प्रमुख रस्मों में से एक है इसका अर्थ क्या है इसका अर्थ यह है कि बालक जिस समाज में रहता है ना वहां पर एक रस्म होती है जिसे हम विवा कह अच्चा क्या करता है समाज में रहते हुए ये सीखता है कि विवा एक प्रमुख रस्म है या परंपर है जिसे मुझे भी करना होगा और जब वो विवा करता है तो उसके जीवन में कई परिवर्तन देखने को मिलते हैं और इस परिवर्तन से भी वो जीवन के कई तथेों को स जीवन की नहीं शुरुवात होती है परिवार की संरचना के लिए एक और एक नई पीड़ी के लिए परिवार बहुत महत्पुर कारक होता है विवा के मंधन में आने के पश्चाद भी बालक हमेशा अपने ज्यान का विस्तार सीखने और अर्जन के माध्यम से करता रहता है य उसका ज्यान तब बढ़ेगा जब वो सीखता जाएगा हमेशा व्यक्ति सीखता ही रहता है बस उसका इन्वार्मेंट जो होता है वह प्रिथक पिधक होता है यहाँ पर सीखना और अरजन दोनों की बात हो यह है सीखना आप सभी जानते हैं कि आप जितना भी ज्यान है कभी-कभी जो चीज़े आपको पता नहीं होता है वो आप किसके माध्यम से सीखते हैं आप किताबों के माध्यम से सीखते हैं बड़े की ध्यान पूर्वा किसी चीज को आप पढ़ते हैं और सीखते हैं लेकिन कभी-कभी आप क्या करते हैं आप किसी स्टोरी के माध्यम से किसी कहानी के माध्यम से चीजों का ज्यान ग्रहन करते हैं तो वो क्या कहला जाता है आपका अरजन कहला जैसे आपको किसी ने कह आते कहीं तो उससे आप क्या कर रहे हो अच्छा तो आपको एक नई चीज जानने को मिलती तो यह क्या कहला आपका अर्जन कहला जाता है साथ ही अभी का जो वर्तमान का सीखने का जो पंधती है वो किस पर अधारित है मुवाइल पर आप सभी जानते हैं अब चुकि निधे एक पूरा वर्ल रोर हो चुका है तो हमें कोई चीज अगर नहीं मिलती है को कि अगर कोई चीज हमें नहीं मिलती है हम क्या करते हैं गूगल का प्रयोग करते हैं गूगल में सर्च करते हैं तुरन हमें कोच भी नहीं मिल रहा है तो हम क्या करें तुरन गूगल का प्रयोग कर रहे हैं तो ये भी क्या है आपका सीखने का प्रक्रिया है तो सीखने में बहुत सारे कारक सामिल होते हैं और बीना सीखें हम किसी कारे को ठी से नहीं कर सकते हैं दूसरा क्या है सीखना वेवहार में एक इस्थाई परिवर्तन है जब आप सीख लेते हो तभी तो आपका जो ग्यान होता है वो इस्थाई हो जाता है जैसे यह आपके कुमहार है अगर इनको मटका बनाना नहीं आता तो क्या यह मटका बना पाते मटका ऐ ये आपका मठ का है अगर इनको मठ का बनाना नहीं आता तो क्या ये मठ का बना पाते नहीं लेकिन एक बार आप ये मठ का बनाना सीख गया है तो lifetime इनका जो मटका बनाने का experience है वो हमेशा रहेगा अगर कोई व्यक्ति सीखने की जो प्रक्रिया है उसको समाप्त कर देता है तो उसका ज्यान ग्रहन करने की भी जो प्रक्रिया होती है वो समाप्त हो जाती है यहाँ पस याद रखीएगा सीखन व्यभार में एक इस्थाई परिवर्तन है यह व्यक्ति अप्सीख चुके हैं तो यह हमेशा इनका जो मटका बनाने का प्रक्रिया है वो दिमाग में हमेशा इस्थाई रहेगा साथ ही यहाँ पस कोई बच्ची है तो यह क्या कर रही है यह ड्रॉइंग कर रही है ठीक है अब इन्होंने भी तो कभी ड्रॉइंग करना सीखा होगा तभी तो यह ड्रॉइंग कर पा रही है तो एक बार जब हम किसी चीज को सीख जाते हैं, तो वो हमेशा हमारे दिमाख में क्या होता है, इस्थाई रहता है, तो बस हमारे सीखने की जो विसेस्ता है, ये उसी विसेस्ता की बात कर रहा है, जब हम किसी चीज के बारे में सीख जाते हैं, तो ग्यान हमेशा के लिए इस सथाइँ हो जाता है सीखना हमें इस ठाइग ज्यान देता है सीखने के बीना हम किसी छीज की कल पना नहीं कर सकते हैं अगला यह image क्या है आप देखिए, image के द्रू देखिए कि यहां पस क्या है यह construction का काम कर रहे हैं अगर इन्हें नहीं बनाना आता अगर यह बिल्दिंग्स बनाना नहीं जानते तो क्या यह कर पाते नहीं इसलिए इन्हों सबसे पहले इन विधियू को समझा सीखा तब जाकर इतना बड़ा बिल्धिम बना पारे हैं उसके निर्माण में ध्यान दे पा रहे हैं यह सभी क्या आपके इंजीनियर से तो मेडिकल की छेतर में भी अगर आप देखेंगे कि अगर डॉक्टर्स ऑपरेशन कर पा रहे हैं या बड़े-बड़ी जो इलाज होते हैं जिसका कभी हम कलपना भी नहीं कर पाते हैं वहां तक जो विधी पहुंच गई वह किसके माध्यम से सीखने के माध्यम से और सीखना कब संभव है जब वह खोज में हो तो सीखना हो गया खोज हो गया विकास हो गया यह सभी न एक दूसरे के बिना अधूर हैं तो सीखना आप समझ चुके होंगे कि बिना सीखने की प्रक्रिया के बिना आप कोई भी कारे नहीं कर सकते हो, कोई भी कारे संभाव नहीं हो सकता, सीखना एक सरभावमिक प्रक्रिया है, ये क्या है, एक यूनिवर्सल प्रोसेस है, सीखना के वल आपके भारत में ही नहीं होता, बलकि ये पूरे विश्व में, इवेन हमारे धर्दी के बाहर भी जो चीजे हो रही है न, वो भी एक प्रोसेस के थ्रू हो रही है, इसने भी कभी, वैसे तो इसका कोई सिधान्त नहीं देखने को मिलता है, किन्तो आप इमेजन करिये, कि जो प्रक्रिया कंटीनिव चल रही है, उसके लिए भी तो कोई नियम होगा न, ऐसे तो नहीं वो चल रहा है, तो इन सभी च अधर में विद्वान है, यह सभी जगा विद्वान है, इसका मतलब यह है, कि आप यूनिवर्स भी चले जाओ, आप अंतरिच में भी चले जाओ, तब भी आपकी जो सीखने की प्रक्रिया है, वो सामिल है, ऐसे कई लोग होए हैं, जो अंतरिच के हैं, उन्होंने भी मित नहीं है, सीखना धर्ती के बाहर भी विस्त्रूत है, जिस तरह हमारा विकास जीवन परियन तक होता ही रहता है, वैसे ही सीखना भी जीवन परियन तक चलता ही रहता है, अब आप देखिए इस इमेज की त्रू यहां पस लिखा है, सीखना उद्देश पून और पाना होता है, याद रखिया अप मनमोजी तरीके से कोई चीज कर रहे हो ना तो तो अरजन हो गया, लेकिन अगर आप कोई चीज को सीख रहे हो, तो आप हमेज़ा उस लच्छे को उस उद्देश को पानी के लिए सीखते हो, जैसे अगर आप बैट क्रिकेट खेलना सीख तो कहीं न कहीं आपका वो लक्ष है अगर आप बैट उठाकर चलाना सीख रहे हो तो क्रिकेट सीखना आपका उद्देश से है आपका पार्टिसिपेट करना उद्देश है अगर आप बॉली बॉल तीर चलाना सीख रहे हो तो यह सब क्या आपकी लक्ष है तो सीखने की प्र आप कोई टॉपिक पढ़ना सीख रहे हैं आज आप किसी चीज की तयारी कर रहे हैं सीखना चाह रहे हैं तो उसमें भी आपका क्या है लच्छ और उद्देश सामिल है यहां पर एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो सीखने की प्रक्रिया है वह हमें लच्छ तक पहुंचाती है इसलिए यह उद्देश पूर्ण और लच्छ उन्मुक होती है पर पॉइंट लिखा है ना कि सीखना उद्देश पूर्ण और लच्छ उन्मुक होती है इसका मतलब यह है कि सीखने का एक उद्देश होता है और यह हमें सा लच्छ पर अधारिस होती है आगे देखेंग सीखना प्रगती और विकास की प्रक्रिया याद रखिएगा सीखना हमें क्या करता है सीखना हमारी प्रगती करता है और हमारा डेफलप्मेंट करता है बीना सीखने के ना तो हम कोई विकास कर सकते हैं ना कोई प्रगती कर सकते हैं अगर हम अंतरिच तक पहुँझ गये हैं, अगर पूरा विश्व इस छेत पर काम कर रहे हैं, तो वो किस पर अधारित है? सीखने की प्रक्रिया पर अधारित है. सीखने की प्रक्रिया के बिना हम ना तो कोई प्रगती कर सकते हैं और ना ही विकास कर सकते हैं कोई सीखने सब्द का अर्थ ही है प्रगती और विकास करना याद रखिएगा सीखने का अगर हम समाने अर्थ देखें तो उसका अर्थ ही होता है प्रगती और विकास क्योंकि बिना प्रगती के बिना विकास की कोई चीज संभव नहीं है और जब सीखना नहीं होगा तो कहां कि प्रगती कहां का विकास साथ ही सीखना क्या होता है उद्देश पूर्ण और लच उन्मुक होता है आगे पढ़ेंगे सीखना अनुभवों का संगठन है सीखना क्या करता है हमें Springs का कह सकते हैं हम लोग experience देता है ठीक है सीखना हमें बाव धैना यानुभवों का संगठन देता है इसका संगठन का मतलब क्या है कि आप एक एक कर कि चीजों को सीख जाते हैं सीखते जाते हैं संगठाटित हो रहा है तो यहां पस आप जैसे देखिये आप computer को इतने बेतलित्र पहले आप computer चलाने में कोई काम करने में computer में आपको एक घंदा लगता है लेकिन आप उसकाम को पांच मिन एक कर रही हुए क्यों कि आपको experience हो चुका है क्यों experience हो चुका है क्योंकि आपने सीखा है आपने लगा तर उस काम को किया है आपने सीखने की कोशिस की है साथ ही सबसेटा नॉर्मल होता है उसके माध्रीम से फिर वीए क्या करते है तो एसे से सीखना क्या करता हैं हमें उनुफ़ाव देता हैं नहीं होता है बहुत संहर्स के बाद यह 주ochा है साइनिक बनते हैं जब यह साइनिक बन जाते हैं तो इन्हें भी लाइफ का कई सारा अनुभाव देखने को मिलता है तो याद रखिएगा सीखना जो है वो अनुभाव पर अधारित है और अनुभाव तभी होगा जब हम चीजों को सीखेंगे अगला पॉइंट है गती विधी और वातावरण के कारण सीखना होता है जैसे आप चेस जब तक आप выधी नहीं करोगा एसा कभी हुआ है कि आप बैठे बैठे किसी चीज को सीख जाओ जब तक आप घती विधी नहीं करते हो जब तक आपका सीखन सम्भाव नहीं हो सकता पूंह भाइज बहुत ज्यादा हो रहे हैं कोई कि बातावारण जो है अगर हमें दीसा दिखाती तो गदिविधी उस रास्ते पर चलने में हमारी मदद करती है सीखना बहुत ज्यादा एक कह सकते हैं बेस है किसी काम का कोई भी चीज अगर आप इवेन आप चल भी पा रहे हैं तो उसमें भी आपका सीखना और अर्जन सामिल है तो इस सारी चीज बहुत ज्यादा सीखना आगए सीखने को पुस्ट करता है जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सीखने प्रक्रिया ही हमें आगए सीखने में मदद करती तो याद रखियेगा सबसे पहले हमने नॉर्मली तरीके से चीजों को सीखा फिर हम उस लेवल को बढ़ाते गए तो ये क्या है सीखना सीखने की प्रक्रिया को पुस्ट करता है मतलब आगे बढ़ाता है दूसरा है नवीन ग्यान की खोच सीखना है नवीन ग्यान में मदद करता है दूसरा नया ग्यान अक्सर हमें गतिवीधियों के द्वारा होता है और गतिवीधि हम तभी कर पाते हैं जब हम उस विशय से सम्मंथित गतिवीधि के बारे में सीखे हो जैसे माल लीजे आपको पता ही नहीं है कि ये टाइटैनिक कैसे जैसे आप टाइटैनिक का यहां पर इमेज दिया है टाइटैनिक आपने कैसे बनाया क्योंकि आपको पता था जहाज बनाने की विधिया आप जानते थे सीख चुके थे क्योंकि आप इससे पहले छोटा-छोटा नाव बना चुके थे जहाज बना चुके थे तभी आपने क्या किया एक विसाल टाइटैनिक जैसा जहाज का निर्मार किया जिसके बारे में कहा गया था कि ये विस्व का एक ऐसा जहाज है जो कभी नहीं डूबेगा और दुख की ब मंगल यान, चंद्रयान ये सब कर पा रहे हैं तो किसके माध्य हम से क्यूंकि आपने सीखा है तिसारी चीजी इसमें सामिल है चलिए तो आज की कक्षा में हमने सीखना और अर्जन को जाना जो बहुत इंपोर्टेंट था कल हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, थैंक्यू अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविशे को साकार करना तो जुड़िए कॉम्पिटिशन कम्यूनिटी के साथ आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेच पर विजिट करें, अत्वा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक पर क्लिक करें हमेशा आपके साथ टीम कोको